हेलो एवरिवन आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे चैनल कटारे सिस्टर्स में आज इस वीडियो में हम बहुती सुंदर दो सलवार पोचे डिजाइन बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो सबसे पहले मैंने पोचे के दोनों तरफ लहरिया ल पिस्क्रिप्शिन बोक्स में दे दूंगी इसकी चोड़ाई मैंने त्री इंचिस रखी है और चोड़ाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं इसके बीचों बीच हम इस तरह से निश्यान लगाएंगे और मैंने ये 3.5 इंचिस लंबा और 2.2 इंचिस चोड़ा बुक्रम का एक पीस काट लिया है इस पर हमें चिड़िया ड्रो करेंगे इस तरह से हमें चिड़िया की शेफ ड्रो करनी है अब इससे अच्छे से काटेंगे इस तरह से हमारी शेफ डिखेगी इसे हम इस तरह से रखेंगे और चिड़िया की शेफ को इस तरह से ड्रो कर लेंगे दूसरी तरह भी इसे इस तरह से रखेंगे और इसे अच्छे से ड्रो करेंगे अब पीछे हम टू इंचिस लंबी इसकी टेल बनाएंगे इस तरह से लहरिया की तरह बनाएंगे और हम इस तरह टू टू इंचिस लंबे कई लहरिया बना लेंगे आप अपनी पसंद के हिसाब से इसे कोई भी शेप दे सकते है दूसरी तरह भी इसी तरह से लहरिया बनाएंगे उसके बाद अंदर इस तरह से डिजाइन को ट्रो करेंगे अब यहां से हम डिजाइन बनाना शुरू करेंगे यहां पर हम इस तरह से डिजाइन बनाएंगे और यहां पर हम इसकी राउंड राउंड करते हुए आख बनाएंगे उसके बाद यहां पर इसकी चोच बनाएंगे जैसे हमने शिप्ट रो की है बिल्कुल वैसे ही यहां पर हम इस तरह से डिजाइन बनाएंगे आप अपने पसंद के हिसाब से इसे फिल्क कर सकती है जैसे आपको डिजाइन पसंद हो उसके बाद यहां पर अंदर की तरह हम लहरिया बनाएंगे बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने बाहर बनाए हुए है इस तरह से जैसे मैंँ मैं डरा से रासंद के का अंवेश से पõ जह नहाईनस skirt हुए है उस अरुए है को और हासं आपका टा इसमेग आपको पल dece्टता है यहाँ नहां ओनगोर चाहे है यहां तक हम इस तरह से डिजाइन बनाएंगे वाग पीस हम यहां से दूसरी तरफ डिजाइन बनाना शुरू करेंगे इस तरह से मैं जो यह पीछे मशीन को सिलाई को कर रही हूँ यह मैं लिफ्टर की हैल्प से कर रही हूँ जब मैं सिलाई को पीछे की तरफ ले जा रही हूँ तो मैं लिफ्टर को उपर उठा लेती हूँ इस तरह से हमारा डिजाइन बनेगा अब हम टेल बनाएंगे जैसे हमने लहरिया ड्रोग किये हुए हैं बिल्पुल उसी के एकोर्डिंग हम सिलाई लगाएंगे इस तरह से मैंने एक लहरिया पे दो दो सिलाईया लगाई हैं इसको अच्छे से फिल करने के लिए हम दो तिन लहरिया और बना लेते हैं अब यहाँ पर भी हम एक दो सिलाई और लगादेंगे और दूसरी तरफ इस तरह से सिलाई को ले कि आएंगे हमारा एक तरफ ये चिड़या बन गई है दूसरी को भी सी तरीके से बना लेंगे हमारा पहला डिजाइन बन गया है अब हम बनाते हैं अपना दूसरा डिजाइन इस पे भी मैंने दोनों तरफ लहरिया लगा लिये हैं इस पे हम 3-3 इंचिस के निशान इस तरह से लगाएंगे अब इस पे इस तरह से डिजाइन ड्रो करेंगे जो डिजाइन हमने ड्रो किया है बिल्कुल उसी के उपर सिलाई लगाएंगे अब इस तरह से डिजाइन को ड्रो करेंगे हम इसे एक लिव की शेफ देंगे और जो हमने निशान लगाया है बिल्कुल उसी के उपर सिलाई लगाएंगे एक बार रूर इस तरह से सिलाई लगाएंगे और इस तरह से हम एक बार और सिलाई लगा लेते हैं ताकि यह अच्छा लगे और यहां से सिलाई लगाते हुए हम दूसरी तरफ भी इसी तरह से एक डिजाइन बनाएंगे और इसे भी पहले वाले लिव की तरह ही बना लेंगे इस पे भी हमें तीन सिलाई लगानी है और अपने पूरे डिजाइन को हम इसी तरीके से कम्प्लीट करेंगे उसके बाद जो यह खाली बची हुई जगह है यहां पर भी हम एक डिजाइन बनाएंगे इस तरह से बिलकुल सीधी सिलाया लगानी है और हमारा डिजाइन बन जाएगा बाद की बची हुई जगह को भी इसी तरीके से फिलक करेंगे यह हमारा दूसरा डिजाइन भी बन गया है और हमारे दोनों डिजाइन इस तरह से दिखाई देंगे अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा रगा हो तो वीडियो को लाइक करना ने भूले अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाई